दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं bihar b.ed counselling 2024 के बारे में। जैसा कि दोस्तों आपको पता है bihar b.ed entrance exam का रिजल्ट आ चुका है। अब बारी है दोस्तों काउंसलिंग का, यानी कि ऑनलाइन के माध्यम से काउंसलिंग होता है। तो इस वीडियो में डिटेल्स में बताएंगे आपका काउंसलिंग प्रक्रिया कब से कब तक चलने वाला है, क्योंकि इसका डेट जारी कर दिया गया है। साथ में दोस्तों काउंसलिंग में जो है कितना पैसा लगेगा, सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट। और इसके अलावा जो है काउंसलिंग होने के बाद दोस्तों इसका जो है मेरिट लिस्ट जारी किया जाता है, यानी कि फर्स्ट सेकेंड थर्ड इसका भी डेट आ चुका है। तो कब से कब तक आपका मेरिट लिस्ट जारी होगा, यानी कि कब तक मेरिट लिस्ट आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों उस मेरिट लिस्ट के आधार पर नामांकन कब तक चलेगा, यानी कि जो भी डेट शेड्यूल है इसके बारे में हम बताने वाले हैं bihar b.ed counselling के बारे में। साथ में कितना पैसा लगेगा, क्या आवेदन का प्रक्रिया होता है, कितना कॉलेज का आप चयन मिनिमम कर सकते हैं, अधिकतम कितना कॉलेज आपको देना पड़ेगा, तमाम जानकारी डिटेल्स में जानेंगे। तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। चलिए दोस्तों बिना देरी किए वीडियो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले वीडियो अच्छा लगे लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिएगा। जो लोग बिहार बीएड का जो है एंट्रेंस एग्जाम दिए हैं, रिजल्ट आया है, तो उनको शेयर कर दीजिएगा और ताकि उनको भी जानकारी मिल जाए। और चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन प्रेस करके ऑल कर दीजिएगा, ताकि इस तरह का लेटेस्ट अपडेट आपको मिलता रहे। सबसे पहले हमारे पास ये प्रभात खबर है। ये प्रभात खबर आपको पता होगा बिहार का सारा बहुत सारा न्यूज आता है। इस प्रभात खबर में ही सारा डेट जारी किया गया है। तो सबसे पहले यहाँ पे आप स्क्रीन पे देख लीजिए, हर एक चीज़ स्क्रीन पे आपको हम पढ़ के बताने वाले हैं और स्टेप बाय स्टेप जानकारी देने वाले हैं। तो ये जो है bihar b.ed एडमिशन से रिलेटेड जो है जानकारी दिया गया है, जिसमें बताया गया है कि ऑनलाइन काउंसलिंग के लिए ग्यारह से रजिस्ट्रेशन शुरू होगा, यानी कि ग्यारह जुलाई से आपका रजिस्ट्रेशन शुरू होने जा रहा है। साथ में दोस्तों पहली मेरिट लिस्ट जो है पच्चीस जुलाई को जारी होने जा रहा है। तो यहाँ पे दोस्तों डेट दिया गया है। चलिए यहाँ पे समझ लेते हैं क्या क्या जानकारी है। बताया गया है कि बिहार बीएड प्रवेश परीक्षा में दोस्तों जो नोडल ललित नारायण मिथिला यूनिवर्सिटी के द्वारा जो कराया जाता है, दो वर्षीय दोस्तों ये जो है कोर्स होता है। इसका दोस्तों यहाँ पे काउंसलिंग के लिए दोस्तों डेट को जो है घोषित कर दिया गया है। रजिस्ट्रेशन डेट जो काउंसलिंग का होता है ये दोस्तों ग्यारह से बीस जुलाई तक आपका ऑनलाइन के माध्यम से रजिस्ट्रेशन करा सकेंगे, यानी कि ऑनलाइन माध्यम से जो है रजिस्ट्रेशन करके काउंसलिंग होगा। जो डेट वगैरह जो भी सीट वगैरह सेलेक्ट करना पड़ता है कॉलेज वगैरह, वो आप दोस्तों सेलेक्ट कर पाएंगे, जो कि बीस जुलाई लास्ट डेट दिया गया है यहाँ पे बीस जुलाई तक। अब दोस्तों बात कर लेते हैं बीस जुलाई के बाद आ, आगे का डेट वगैरह भी क्लियर कर दिया गया है। तो यहाँ पे देख लीजिए, बताया गया है कि प्रवेश परीक्षा में जो भी शामिल हुए बीस जुलाई तक तो चलेगा ही, उसके अलावा सभी सफल अभ्यर्थियों का काउंसलिंग प्रक्रिया में भाग लेने के लिए रजिस्ट्रेशन करना अनिवार्य है। यानी कि दोस्तों जो लोगों का रिजल्ट आ चुका है तो काउंसलिंग नहीं कराएंगे तो उनका एडमिशन नहीं होगा, क्योंकि रिजल्ट एंट्रेंस एग्जाम का था ना कि ये जो है एडमिशन का, तो ये आप जान लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों बताया गया है कि अभ्यर्थी जो है रजिस्ट्रेशन के समय ही कॉलेज या संस्था का चयन करेंगे, यानी कि दोस्तों जिस भी कॉलेज में आपका नामांकन लेना है यहाँ आप, आपको सेलेक्ट करना होगा, आपके रैंक के अनुसार आपको कॉलेज मिलेगा। अगर आप जानना चाहते हैं कितना रैंक पे कौन सा कॉलेज मिलेगा तो वीडियो हम ऑलरेडी बना दिए हैं, आपको आई बटन पर लिंक मिल जाएगा, आप देख लीजिएगा। दोस्तों बताया गया कि अभ्यर्थी न्यूनतम जो है तीन और अधिकतम नौ कॉलेज का चयन कर सकेंगे।
दोस्तों आप जो है ऑनलाइन जब काउंसलिंग के लिए फॉर्म भरेंगे, रजिस्ट्रेशन करेंगे, तो आपको मिनिमम तीन जो है कॉलेज सेलेक्ट करना ही पड़ेगा और अधिकतम दोस्तों नौ कॉलेज आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो ये जानकारी दिया गया है। उसके बाद दोस्तों और भी जानकारी की बात करें तो यहाँ पे हम और भी जो डिटेल्स दिया गया है चयन प्रक्रिया के बारे में। तो अब दोस्तों यहाँ पे पैसा की बात करें दोस्तों, काउंसलिंग में निर्धारित शुल्क कितना है, यानी कि कितना आपको पैसा लगने वाला है काउंसलिंग में, ये समझ लीजिए। तो काउंसलिंग के लिए दोस्तों जो जनरल कैंडिडेट है उनको एक हज़ार रुपया लगेगा जो जनरल से आते हैं, और बीसी, ईबीसी, महिला, ईडब्ल्यूएस और दिव्यांग कैंडिडेट को दोस्तों सात सौ पचास रुपया लगने वाला है। वही दोस्तों एस टी एस सी को दोस्तों पाँच सौ रुपया निर्धारित किया गया है। तो ये अलग अलग पैसा लगता है, क्लियर आप समझ गए। प्रथम चयन सूची दोस्तों जो बताते जानकारी के अनुसार प्रथम चयन सूची आपका जो है यहाँ पे 25 जुलाई को जारी किया जाएगा, यानी कि दोस्तों 25 जुलाई को जैसे काउंसलिंग संपन्न होता है 20 जुलाई तक आपका काउंसलिंग चलेगा और 25 का जो है प्रथम चयन सूची अलॉटमेंट लेटर जारी हो जाएगा, जो कि दोस्तों उसके चयन सूची के आधार पे 26 जुलाई से लेके एक 9 अगस्त तक दोस्तों जो है आवंटित कॉलेज में दोस्तों आप जो है नामांकन ले पाएंगे। दोस्तों ये नामांकन जो है यहाँ पे 9 अगस्त तक आपका जो है चलेगा, यानी कि जो काउंसलिंग कराएंगे प्रथम जो अलॉटमेंट आएगा उसको 26 से लेके 9 अगस्त तक जो है आप करा पाएंगे। इसको जो भी कॉलेज में आपका नामांकन आता है तथा तीन हज़ार रुपये से अधिक नामांकन शुल्क जो है ऑनलाइन ही जमा करेंगे, यानी कि दोस्तों कॉलेज में पैसा भी लगता है जहाँ भी आपका नाम आएगा। तो ये जानकारी दिया गया है। तो समझ लेते हैं कि आपका जैसे प्रथम चयन सूची आ जाएगा तो आपको जिस भी कॉलेज में अलॉट होगा तो आपके एडमिशन डेट तो क्लियर है, लेकिन इसमें डॉक्यूमेंट सत्यापन होता है, यानी कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो है आपको टोटल जो है छब्बीस जुलाई से लेकर दस अगस्त तक दोस्तों आपका जो है ये चलने वाला है। तो ये जानकारी आपको 10 अगस्त तक आपको जो है जो भी डॉक्यूमेंट आपका शुरू से लास्ट तक है ये सारा डॉक्यूमेंट वहाँ जमा करना होता है। इसमें बताया गया है इसके बाद 10 जुलाई तक जो है अभ्यर्थी जो है जो भी कॉलेज अलॉट होता है उसमें आवंटित में पेपर सत्यापन यानी कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराएंगे। वही 13 अगस्त को दूसरी चयन सूची जारी किया जाएगा, यानी कि दोस्तों 13 अगस्त को, यानी कि सेम 10 तक तो हो जाएगा प्रथम, जिन लोगों का नाम प्रथम चयन सूची में नहीं आया एग्जाम्पल के लिए, तो उनको जो है 13 अगस्त को दूसरी चयन सूची यहाँ पे जारी किया जाएगा। जानकारी के लिए बता दें। अब दोस्तों ये बताया गया इस आधार पर दोस्तों जो दूसरा चयन सूची आएगा उसके आधार पर जो है 14 से लेके 25 अगस्त तक दोस्तों 14 अगस्त से 25 अगस्त तक जो है उनका भी एडमिशन का प्रक्रिया चलेगा, यानी कि जिस भी कॉलेज में आवंटित होगा वहां पे दोस्तों आप जो है जाके एडमिशन ले पाएंगे। इसके लिए तो उसके बाद दोस्तों 14 से लेकर 27 अगस्त तक जो है कॉलेज में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, यानी कि दोस्तों दो दिन एक्स्ट्रा दिया जाता है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। जैसे मान लीजिए ये तो डेट दिया गया एडमिशन के लिए, लेकिन अगर मान लीजिए किसी को डॉक्यूमेंट लाने में देरी हो रहा है तो वो दोस्तों दो दिन एक्स्ट्रा दिया जाता है, यानी कि सत्ताईस अगस्त तक वो जो है ऐसे ही सब में दिया गया है। और तीसरी चयन सूची की बात करें, अब दोस्तों मान लीजिए दो आ गया, दोनों में आपका नाम नहीं आया, बहुत सारे स्टूडेंट का नहीं आएगा क्योंकि इस बार कट ऑफ हाई जाने वाला है, सबको पता है ये बात। अब दोस्तों इसमें बात कर ले, देख लीजिए यहाँ पे तीसरी चयन सूची जो है 29 अगस्त को जारी होगा। 29 अगस्त को आपका तीसरी चयन सूची जारी किया जाएगा और इसके आधार पर दोस्तों जो है आप जो है तीस अगस्त से लेकर 9 सितंबर तक जो है आवंटित कॉलेज में नामांकन ले पाएंगे, जो कि तीसरी राउंड पेपर सत्यापन भी होगा, जो कि 30 अगस्त से लेकर 7 सितंबर तक दोस्तों जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। तो ये डेट दिया गया है सितंबर, यहाँ पे देख लीजिए।
तो ये यहाँ हो गया। अब दोस्तों समझ लेते हैं काउंसलिंग का जो प्रक्रिया है ये तो ऑनलाइन के माध्यम से होता है, सबको पता है। तो यहाँ पे आपको ये बताया गया है कि काउंसलिंग कैसे होगा। तो ये सब जानकारी निकल के सारा डेट वगैरह हमने आपको क्लियर कर दिया। और जैसे ऑनलाइन के माध्यम से काउंसलिंग शुरू होगा तो हम आपको वीडियो बना के proper step by step form भर के बता देंगे, या आप हमारे टेलीग्राम में ज्वाइन कर लीजिए, नीचे लिंक दिया गया है। वीडियो अच्छा लगे लाइक कीजिए, दोस्तों में भी शेयर कर दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।